नमस्कार आदाव सुस्रियाकल गाईज मैं आप लोगों को आपना भी से शरुहा एक बार फिर स्वागत करता हूँ आपके अपनी होमें प्लेटफॉर्म अद अकैडमी जी एस टर्मिनल पर गाईज आप लोग मेरे साथ जोड़ेंगे और आज हम लोग डिसकस्ट करने वाले हैं सबसे इंपोर्टेंट टॉपिक को जो होगा ग्लेंट्स आपसर यहां से एक्जाम में क्योशन पूछा जाता है तो आप लोगों की बाईलोजिक फिजिक्स क्यावेश्ट्री तीनों चीजें कंप्लेट होगी आप लोग मेरे साथ जुड़ सकते हैं आनकेडमी प्लस प करना होगा प्लस के लिया को स Sung時間 लेना होगा Л कनकेडमी प्लस के लिए तो आपको सबसे पहले पता दो हमारे सबसे बड़ा प्लस के फिजर क्या होंगे सबसे बड़ा क्या है आपकी लिए फासिस होती है आ हैं यहां पर धिम में multiple साप लोगों की live classes चलती है हर exam के लिए already test course available हो तब वो भी live mode के अंदर guys same as it is जो weekly test conduct होते है ये भी live mode में conduct होते हैं guys आप लोगों के और तो और जो आपके doubt sessions होते है वो भी live mode के अंदर होते हैं guys ये भी क्या होंगे आपके live mode में और जो आपको notes provide के जाते guys वो dual medium में होते हैं Hindi as well as English में होते हैं guys आप लोगों के ये क्या है आप लोगों के features है plus के guys ये क्या है आप लोगों के अनगेडमी plus के features है इनका benefit कैसे ले सकते आप लोग आपको क्या करना होगा guys subscription लेना हुआ कैसे ले सकते हैं यहाँ देखिए का आप लोग आपको अपने google play store पर जाना है जाना है आपको download करना है और फिर इसे क्या कर देना है open करना है जैसी ओपन करेंगी तो आपको सब से पहले आपको अपना exam select करना है एक सरुब एक्जाम आपका exam कौन सा होगा SSE exam होगा guys उसके बाद क्या करने वाले है get subscription पर click करने वाले किस पर click करेंगे get subscription पर click करेंगे जैसे get subscription पर click करेंगे तो आपको पूरी की पूरी subscription fee आपके सामने आ जाएगी खुल कर guys और इस subscription fee के अंदर आपको क्या करना है मैं आपको suggest करूँ आपको one year का plan select करना है जैसे one year का program select करते है guys आपको मेरा code डालना होगा मेरा code क्या है तो red में लिखा हुआ और तो मैं आप लिख भी रहा हूँ ABS live मेरा code क्या है ABS live क्योंकि इसके डालने से आपको क्या मिलने वाला है discount मिलने वाला जैसे आप इसको apply करते हैं यहाँ पर ABS live को तो आपकी तो one year की fee है after discount only and only 5,400 रुपीज अरे बाबा 500 रुपे शिर्फ एक साल में 500 रुपे फीस होगी जब मेरा code डालना है आप लोग मेरा code क्या है ABS live क्या है मेरा code ABS live तो यह आपको समझ में आ गया होगा तो आप लोग मेरे साथ plus पर भी जोड़ सकते हैं जल्दी से और आज की class शुरुआत करते हैं glands से गरंथियों से जल्दी से करें गाईज जल्दी से चले हमारे साथ जल्दी से करेंगे गाईज बहुत बढ़िया glands की शुरुआत करेंगे गरंथियों की शुरुआत करेंगे आप लोग मेरे साथ गरंथियां जल्दी से बताएंगे गाईज ये क्या होती है जल्दी से मुझे कॉमेंट करके बताएं जल्दी से दोस आप लोगों गठन लागी होना चाहिए आप लोगों के अंदर एक जवाला मुखी बढ़नी चाहिए उस जवाला मुखी की लोग के अंदर आपको अपने आपको बढ़ना है गाईज पढ़ना उसी तरीके से बहुत अचे जल्दी से और जो लोग लाइब आगे का औरगन होती है हमारे सरीर का क्या होती है आंग होती है बाबा जब हमारे सरीर का आंग है औरगन है तो कोई न कोई फंक्शन तो करेंगी न कोई न कोई फंक्शन तो करेंगी तो क्या काम करती है ग्लैंट्स याद रखना आपकी बोड़ी में केमिकल सबस्टांस को क्या? चैमिकल सफ्टार्थ बोले तो एक रसाइनिक पदार्थ एक रसाइनिक पदार्थ ग्लैंड से अब इसा क्या निकलता है? एक रसाइनिक पदार्थ निकलता है जो ये कैमिकल सफ्टार्थ से ये क्या है? ये दो परकार का होगा या तो ये हार्मून रूता है या फिर ये एंजाइम होता है या फिर ये हार्मून रूता है या फिर ये एंजाइम होता है जो कहां से निकलता है? ग्लैंड से निकलता है ग्लैंड से ग्लेंट्स क्या है आपके सरीर का और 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 इसका मुख्य का वो क्या है एक रसाइनिक प्रगार को निकाल रहा हूँ कोई दिकत मेरे साब से कोई दिकत में पूरूँ सिर्फ मैं आपको बेसिक चीजें बताऊंगा आपको सिर्फ वो थोड़ी सी ध्यान रखनी है आगे मैं गार्णटे लेता हूँ कोई भी समझतर नहीं आने दूँगा तो याद रखिएगा ग्लेंट्स क्या है आपके बोड़ी का एक औरगन है एक अंग होती है इनका मुख्यकारी है एक केमिकल सब्स्टांस रिलीस करना एक रसाइनिक पदार्थ को निकलना और जो रसाइनिक पदार्थ होता है यह आपका हार्मोन भी हो सकता है और आपके एंजाइम भी हो सकते हैं गाईस आए समझतर अब यहां देखिएगा हार्मोन क्या होता है और एंजाइम क्या होता है क्या होगा गाइस बता सकते हो हार्मून क्या हो सकता है एक pure chemical substance होता है हाप pure chemical substance हाप pure chemical substance मतलब कि एक सुद्रसाइनिक पदार्थ होता है सिदा सिदा मैं आपसे बता हूँ ये क्या होता है एक सुद्रसाइनिक पदार्थ होता है क्या होता है एक सुद्रसाइनिक बदार्थ होता है, वहीं बात करें, एंजाइम क्या होते हैं, जो एंजाइम होते हैं, यह made up होते हैं, amino acid की, is made up of amino acid, इसके बने हैं, amino acid के बने हैं, ऐसा बस्माइब है, second thing, जो hormones होते हैं, वो सारे के सारे क्या होते हैं, आप लोगों के गायश, natural होते हैं, और natural hormones के साथ, artificial hormones भी पाए जाते हैं, याद रखना, hormones क्या रहेंगे आपके, natural भी रहेंगे और artificial भी रहेंगे, क्या रहेंगे, natural भी रहेंगे, artificial, इस तरफ देखें, जो आपके enzymes होंगे, जो आपके enzymes होंगे, ये सारे की सारे क्या होते हैं, natural होते हैं, सारे के सारे, आप से पुछा जाए artificial का, artificial hormone का नाम बताए, तो याद रखना, क्या होगा, ये सबसे पहला first artificial hormone है, first artificial hormone है, ये बाबक किसने discord किया था, इंसुलिन हार्मोन, जल्दी से पताएगा, किसने discord किया था, तो याद रखना आप लोग, बेंटिंग एंड बेस्ट में कितले, बेंटिंग एंड बेस्ट में इसकी क्या के थिका, इस जिसका होगा, ठीक है, अब बात आती है, next point, hormones never provide energy, never provide energy, never provide energy, never provide energy, यह कभी भी energy provide नहीं करेंगे, कोन यह करेंगे, hormones, hormones आप लोगो को कभी भी energy provide करने वाले नहीं होते, धान से सुनियेगा गय जो hormones होते हैं, आपको कभी उर्दा नहीं परदान करेंगे. बाट ऐसके साथ. इन जाइम के साथ. इट प्रोवाइव オल्सो अनर्जी. इट प्रोवाइट प्रोवाइज प्ने दुक्त butso. सम अनर्जी. ऊप्रोवाइब सम अनर्जी. कि क्या करेगा जया ता? कुछ न कुछ energy provide करेगा किसके कमदरी दिन में हार्मोन के कमदरी दिन यहां तक कोई दिखत तो आपको पता हुना जी हार्मोन क्या है आपका एक chemical substance है आप लोगों कोई पर फिर बता रहा हूं यहां कि हां से सुनना है यार क्योंकि काफी important चीज़े हैं क्योंकि एक्जाम में बार-बार यहीं से बुच्छी जाती है आपके जो हार्मोन से हार्मोन क्या है एक chemical substance होते है pure chemical substance enzyme है enzyme क्या है यह amino acid का बना होता है किस चीज़ा made up of amino acid है तो आपके हार्मोन होते हैं और artificial होते हैं और ही होते हैं enzymes शिर्फ क्या मिलेंगी अईंता आपको क्या मिलेंगे क्या है इंसुलिं नहें किया था इसकी course किसने की ती, discovery किसने की ती, जाद रखना, bending and begs ने की ती, ये कभी भी energy provided नहीं करते हैं आपके hormones, बट enzyme के साथ comparison करे hormones का, तो enzyme क्या करते हैं, कुछ energy को provide करते हैं, मुझे तो नहीं लगता कि आप लोगों को यहां तक कोई दिक्कत समस्या होगी बिल्कुल भी नहीं होने जाए आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं होने जाए आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं होने जाए अब यहां देखना मैंने आपको पताया क्या है मैंने आपको यह अध्यान से सुनने एक बर ये बात दुबारा हम पढ़ रहे हैं क्या ग्लेंट ग्लेंट क्या है आपके सरीर का अंग है मतलब कि ये ओर्गन है बाबा ये बात हुए ना और इनका फंक्शन क्या है एक केमिकल सबस्टांस को रिलीज करते है एक रसाइनिक पदार्थ को निकालते है और जो रसाइनिक पदार्थ होता है वो क्या होगा यहाँ पर आप लोगों का हार्मों एंजाइन क्या होगा या तो वो हार्मोन होगा या एंजाइन होगा यही न अब इसको ध्यान से पढ़ो और ध्यान से सोचो इस flow chart को इसमें बहुत कुछ मिलने वाला है बहुत कुछ मिलने वाला है मेरे दोस्तों आप लोगो बहुत कुछ मिलने वाला है इसमें देखो बात क्या की जा रही है GLEANDS है आपका अंग है और यह जो इसका अंग है तो इसका function क्या है chemical substance निकलता है वो कैसा हो सकते है या तो harmon हो सकता है या enzyme हो सकते है तो आपकी gland ऐसी होगी जो इससे chemical substance निकला होगा, वो कैसा होगा, सिर्फ ओर सिर्फ हार्मोन होगा, ऐसी gland तो हो सकती है न? उसी कोई न ब ग्लेंड होगी आपके सरेड़े में जिससे क्या निकला कैमिकल सब्स्टांस निकला और वह क्या होगा हार्मोन होगा तो यहां से हमें क्या पता लगता है सेम उसी परकार कोई दूसरी भी तो ग्लेंड होगी मेरे भाई सेम उसी परकार आपकी दूसरी भी तो ग्लेंड होगी तो याद रखिएगा ग्लेंड क्या कर रही है केमिकल सबस्टांस निकालने है तो एक ऐसी भी ग्लेंड है जिसने क्या किया केमिकल सबस्टांस को निकाला और जो ये chemical substance था ये कैसा मिला सिर्फ और सिर्फ enzyme की फों का मिला कैसा मिला सिर्फ और सिर्फ enzyme की फों का मिला मतलब कि एक blend ऐसे थी जिससे क्या मिला आपको बस सिर्फ और सिर्फ enzyme मिला क्या मिला सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को enzyme मिला क्या मिला आपको एंजाइब बिल्ट मिला यह क्या होगी कोई न कोई दूसरी टाइप बन गई होगी आपकी ग्लेंड की कोई इक दिकत लिखत समस्या नहीं आनी चाहिए आप लोगों को बिलकुल नहीं आनी चाहिए है अब यहां देखना, तो गाइज एक gland आपकी ऐसी भी होगी, एक gland आपकी ऐसी भी होगी, जिससे सिर्फ और सिर्फ जो chemical substance निकले, वो आपका क्या हो सकता है, जो यह आपका chemical substance निकले, कुछ समय के लिए तो हार्मोन निकले, और कुछ समय बाद उसी में क्या निकलना शुरू ह जाए, ऐसी भी तो हो सकती है न कोई gland, जो दोनों को release करें, एक समय हार्मोन को release करें, तो दूसरे समय enzyme को release करें, ऐसा भी तो हो सकता है न, यहां पर यह क्या मिल जाएगा, आपको type 3 मिल जाएगी gland की, क्या मिल जाएगी type 3 मिल जाएगी, मतलब कि overall हम लोग यहां से क्या find कर पाए, type of glands कर पाए, क्या अगर पाए, type of glands को clear कर पाए, types of glands मतलब गरंथियों के परकार, क्या, गरंथियों के परकार, तो ये गरंथियों के परकार कितने परकार हुए रे बाबा तो आप देखोगे ये तीन परकार हुए गरंथियों के कितने हुए तीन परकार हुए कौन-कौन से हुए उन्हीं को लिखते हम लोग तो जल्दी से नोट कीजिएगा हैडिंग बनाएगीगा टाइप ऑफ ग्लेंड करंतियों के परकार यहां से दान से देखेंगे आप लोगे बिल्कुल यहां से देखेंगे और दान से सुनेंगे आपकी एक ऐसी ग्लेंड है जिससे क्या निकलता है सिर्फ और सिर्फ हार्मोन्स निकलते है आपके हार्मोन्स निकलते है आपकी एक ऐसी ग्लेंड है जिससे आपका हार्मोन भी निकलता है कुछ समयबाद क्या निकलते हैं आपके एंजय Над भी निकलते हैं एक आपके ऐसी मुझा है कोई दिक्त हैरना कोई दिक्त है या जल्दी से बता दीज़े मेरे साफ़से दिक्त नहीं हो गए तो याद रखना इस ग्लैंट जिस ग्लेंड से एक सेग्ड लुकना गाईस आज़े बैद आपकी एक ग्लेंड आप लोगों की ऐसी भी होगी जिससे क्या निकल दा सिर्फ हार्मोन हार्मोन तो आपने उसको क्या बोला था जल्दी से बताओ आपने उस ग्लेंड को क्या बोला था जल्दी से बताएंगे गाईस क्या बोला था याद रखीगा जिस ग्लेंड से सिर्फ हार्मोन निकलेंगे ना उस ग्लेंड को हम लोग जानेंगे एंडोक्राइन ग्लेंड के नाम से एंडोक्राइन ग्ल जिस gland से सिर्फ और सिर्फ हार्मोन रिलीज होते हैं, उसे हम किस नाम से जानते हैं, एंडोक्राइन ग्लेंट से, जिस ग्लेंट से सिर्फ और सिर्फ एंजाइम रिलीज होते हैं, उसको किस नाम से जानते हैं, एंडोक्राइन ग्लेंट से, किस नाम से जानते हैं, लोग? जिस gland से दोनों release होते हैं हार्मोन भी release हो जाता है और enzyme भी release हो जाता है उसको किस नाम से जानते हैं मिक्स gland के नाम से किस नाम से जानते हैं मिक्स gland के नाम जिससे हार्मोन भी release होता है और आपका enzyme भी release होता है तो नों दो जलीज होती है कोई doubt, कोई समझ से अप्रेशा नहीं मेरे हिसाब से आपको कोई भी समझ से अप्रेशा नहीं लगती तो फिर आज हम इस chapter के अंदर हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं हम लोग पढ़ने वाले हैं guys जिर्फ और सिर्फ आपकी endocrine glands के बारे में मतलब हम लोग hormones के बारे में यहाँ पढ़ने वाले हैं किसके बारे में पढ़ने वाले हैं हम लोग endocrine glands के बारे में पढ़ने वाले हैं hormones के बारे में पढ़ने वाले हैं तो आप से पूछा जाता है कि endocrine glands कितनी होती है हें तो याद रखना ये च्छे होती है कौन-कौन से होती है master gland होती है इसमें कौन-कौन से master माश्टर ेंड होती है आपकी Pinal gland होती है penal आपकी thyroid gland होती है सर्दी बहुत हो गई है सर्दी में बचके रहें, घर के अंदर रहें करोना भी काफी फैल रहा है बाहर ज़्यादा ना निकलें काम हो तभी आप लोग बाहर जाएं ठीक है parathyroid gland parathyroid gland parathyroid gland के बाद किसके बाद आएगी guys यहां पर आपके आएगी thymus gland और last में आएगी आपके adrenal gland यह वो ग्रंधिया है जो किसके अंदर आती हैं आपके endocrine gland के पार्ट में आती है यह सारी कि सारी तो हम इनके बारे में आज क्या करने वाले हैं इस पढ़ने वाले हैं one by one पढ़ने वाले हैं आया समझ में तो याद रखना इन सभी gland से जो chemical substance निकलता है इन सभी गरंधियों से जो chemical substance आएगा क्या आएगा chemical substance इस में सिर्फ और शिर्फ क्या मिलने वाला है आपको hormones मतलब कि हम इस into blood के अंदर क्या पढ़ने वाले हैं hormone को भी पढ़ने वाले का हम लोग इस की बारे में हार्मोन को भी पढ़ने वालें आया सम Tourism में कोई दिक्कत मेरे साब से मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को यहां तक कोई भी दिक्त होगी तो आप लोग जलुक जल्दी से Para प्रिश कोण कोणसी होंगी करी कि इस किने परकार के यह हुगई मैंने अब क्या भी बताया, आप लोगों को, कितने परकार की 6-type की होती है, सबसे पहली होगी जो, उसको किस नाम से जानते हैं हम लोग, Master Glend के नाम से जानते हैं, दूसरे नामों से भी जाना जाता है मैं साथ की साथ बताऊंगा ये सारे नाम, Master Glend को हम लोग जानते हैं किस दूसरे नाम से पिट्यूट्री ग्लेंड के नाम से भी और किस नाम से जानते हैं कि उस ग्लेंड के नाम से ठीक है दोनों नामों से जानते हैं सेम मैं बात करूँ आप लोगों से दूसरी जो है पिनल गलेंट पिनल गधान्ति दूसरी कौन से आप लोगों की पिनल गरन्ति आप लोगों की तीसरी कौन से यह गाइज थेरोइड ग्लेंट इंदी में इसे क्या बोलते हैं आप लोग अफ्टोग्रन थी इंदी में क्या बोलते हैं इसे आफ्टोग्रन थी जो आप लोगों की thyroid gland होती है guys यह thyroid gland क्या गरेगी इसको किस दूसरे नाम से जानते हैं salt maintaining gland thyroid gland को किस दूसरे नाम से जानते हैं salt maintaining gland के नाम से head shaped gland के नाम से भी जानते हैं इसको head shaped gland के नाम से भी यहाँ देखेंगे आप लोग next fourth होती है आप लोगों की parathyroid parathyroid gland जो आप लोगों की parathyroid gland होती है guys जो आप लोगों की parathyroid gland होती है इसे किस नाम से जानते हैं calcium maintaining gland के नाम से calcium maintaining gland के नाम से जानते हैं किस नाम से जानते हैं calcium maintaining gland के नाम से जानते हैं parathyroid gland के बाद किस की बाद आती है आप लोगों की Disappearin gland के नाम से बुए जानते हैं। नाइक्स्ट आती है आप लोगों की адренal gland यह सारी glands आप लोगों को पढ़नी है Adrenal gland को आप लोग ेसी क्लेंड की नाम से बूए जानते हैं। किस नाम से जानते हैं आप लोग ? emergency gland के नाम से भी जानते हैं तो guys याद रखिएगा ये क्या हैं आपकी endocrine glands ये सारी की सारी क्या हैं आप लोगों की guys एक बार मैं आपको फिर बदा दो आपके endocrine glands हैं जिनके बारे में हम ही क्या पढ़ना ही इच्छी कीच है इनसे क्या release होता है guys याद रखिएगा इनसे आपके hormones release होते हैं और hormones कौन कौन से release होते हैं इनके नाम पढ़ेंगे, hormones का effect क्या होता है, hormones का function क्या होता है, सारी चीज़े पढ़ने वाले हैं और साथ की साथ हम ये भी पढ़ने वाले हैं इनकी locations कहां होती है तो आपकी इच्छे glands हैं आपकी body में कहां कहां पाई जाती है इस उच्छे टाइप की glands है इनकी location भी निखने वाले हैं इनकी body में कहां पाई जाती है तो guys ये सारा काम करने वाले हम next class में, अगली class में तो आप लोग मेरे साथ बने रहेगा और हाँ, आप लोग मुझे unacademy plus पर भी follow कर सकते हैं unacademy plus पर follow करने के लिए ये मेरा profile address है guys और subscription के लिए मैं आपको बता चुका हूँ मेरा code यूज़ करेंगे subscription के लिए ABS live guys ABS live is my code इस code का यूज़ करके आप लोग जा कर सकते हैं discount ले सकते हैं डिसकाउंट मिलने वाले आप लोगों को telegram channel है आपका SSC JEE के नाम से और GS terminal के नाम से guys GS terminal और SSC JEE के नाम से ये आपका telegram channel का link है तो जल्दी से आप लोग हमारे telegram पर connect होजिए क्योंकि हर class की notification हम यहाँ पर provide करते हैं हर exam की notification आपको यहाँ पर ठीक है guys और आप लोग मेरे साथ पढ़ रहे हैं इंडिया के number one study channel पर आप लोग मेरे साथ study कर रहे हैं इंडिया के number one study channel पर जिसका नाम है guys unacademy GS terminal जिसका नाम है guys unacademy GS terminal तो guys जिन लोगों ने अभी तक इसको subscribe नहीं किया guys जिन लोगों ने अभी तक इसको subscribe नहीं किया तो जल्दी से subscribe करेंगे guys और साथ में press करेंगे आप लोग bell icon को साथ में press करने वाले guys bell icon को जिससे class थोड़ी थोड़ी आज तबियत भी खराब है मेरी तो guys साथ में आप लोग क्या करने bell icon को press करने वाले है जैसे ही आप लोग bell icon को press करेंगे यहां से class की हर notification आप लोगों तक मिलेगी class की हर notification आप लोगों तक पहुंचेगी guys तो bell icon को press करना न भूले और याद रखिए जो मेरी class की timing है guys जो noon में class होती आपकी वो होती आप लोगों की 12 pm यह आपकी theory की class होती है guys और specially यह RRB NT PC के लिए है मैं classes के बारे में बता रहा हूं आप लोगों को फिर जो night में class होती है noon के बाद night में 9 pm class होती है आप लोगों की जिसमें आपका महा संग्राम होता है guys जिसमें आप लोगों का क्या होता है महा संग्राम होता है MCQs का और यह सारे MCQs previous year के है मैं काफी बार करवा चुका हूं आप लोगों को और बता भी चुका हूं यह आपके जो previous year के especially किसके लिए है RRB और NT PC के लिए guys किसके लिए है RRB और NT PC के लिए है तो guys आप लोग मेरे साथ धने रहिएगा इसी channel पर और plus के subscription के लिए मेरा code याद रख लीजिएगा plus के लिए मेरा code क्या है ABS Live है guys ABS Live तो इन चीजों को ध्यान रखे और मेरे साथ जुड़े रहे तो अब समय हो गया आप लोगों से अलविदा लेने का guys Thank you so much Love you all Thank you so much guys Thank you so much Thank you so much guys Thank you so much